आज की इस वीडियो में आपको DFCCIL की तरफ से एक वैकेंसी के बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आज इस वैकेंसी की लास्ट डेट है और मैं रिमाइंडर के तौर पर ये वीडियो बना रहा हूं। अगर आप इसमें अभी तक अप्लाई नहीं किए हो तो जरूर से कर लीजिएगा। इसमें टोटल वैकेंसी की बात करें तो 535 पोस्ट पर ये वैकेंसी यहाँ पर निकली है, जिसमें कि डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I तीनों वालों के लिए वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है और ये परमानेंट जॉब्स है और ये अच्छी खासी जॉब्स है। इसमें अच्छी खासी आपको सैलरी मिलने वाली है। जो आपको जूनियर इंजीनियर के रेलवे में जॉब होती है, सेम जॉब्स यहाँ पर आपको मिलने वाली है। तो जरूर से आप इसमें ट्राई कीजिएगा। आज इसकी लास्ट डेट है, जरूर से इसको ध्यान में रखिएगा। रात ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक ही वैलिड होगा। उन्नीस के डेट में, आज उन्नीस तारीख है और आज के डेट में ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट रात तक आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा। तो सभी कुछ मैं आपको आगे वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। इसमें civil, electrical, mechanical, electronics, computer science, IT सभी के लिए और भी सारे ब्रांचेज हैं, सभी के लिए वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। डिप्लोमा, बी बी टेक दोनों अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी को जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जरूर से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। इसी तरह के जो भी सारी वैकेंसी आती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। और कमेंट सेक्शन में जो भी आपका ब्रांच हो, कौन ब्रांच से डिप्लोमा के हैं, कौन ब्रांच से बी बी टेक के हैं या कौन से ट्रेड से I T I के हैं, जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वैकेंसीज होंगी आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब वैकेंसी आती है जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ, तो आपको हमारे टेलीग्राम पर या WhatsApp Group में मिल जाती है, तो वहाँ से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। उसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ये इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है और इसमें सभी वैकेंसी यहाँ पर डिटेल्स में दिया गया है। यहाँ पर जो भी ये ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किया गया है, यहाँ पर बहुत सारे पोस्ट हैं। इसका जो इंपॉर्टेंट डेट है सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो इसकी जो लास्ट डेट है उन्नीस छः दो हज़ार तेईस, तेईस बज के पैंतालीस मिनट तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो करेक्शन का विंडो है यहाँ पर ये आपको बीस छब्बीस छः से लेकर के तीस छः तक रहने वाली है। और इसका टेंटेटिव जो डेट है सी बी टी वन का वो अगस्त 2023 में होने वाली है। और इसका जो सेकेंड सी बी टी का टेंटेटिव डेट है वो दिसंबर 2023 में होने वाली है। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं कौन-कौन से पोस्ट हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर details of post and essential qualification में यहाँ पर जो सबसे पहला पोस्ट है एग्जीक्यूटिव का पोस्ट है, जिसमें कि यहाँ पर जो सैलरी मिलने वाली है तीस हज़ार से लेकर के एक लाख बीस हज़ार तक आपकी सैलरी रहेगी। और यहाँ पर लेवल यहाँ पर पे स्केल दिया गया है। इसमें जो पोस्ट टोटल वैकेंसी है यहाँ पर सिविल के लिए फिफ्टी वैकेंसी है, एग्जीक्यूटिव सिविल के पोस्ट पे यहाँ पर फिफ्टी वैकेंसी है, जिसमें you are में ट्वेंटी फोर, एस सी में फाइव, एस टी में थ्री, ओ बी सी में थर्टीन और ई डब्ल्यू एस में फाइव वैकेंसी है और पी डब्ल्यू डी में टू, ई एक्स सर्विस में सेवन वैकेंसी है। इसके लिए जो यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन दिया गया है वो है थ्री ईयर का डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग। तो अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सिविल इंजीनियरिंग यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन भी दिया गया है, civil engineering construction technology, civil engineering public health और सिविल इंजीनियरिंग वाटर रिसोर्स।
ये सभी अलग अलग ब्रांच से भी कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स से आप पास होने चाहिए और सेम फील्ड में अगर आप बी बी टेक कर रखे हैं तो भी अप्लाई कर पाएंगे। आगे इसमें हायर क्वालिफिकेशन से रिलेटेड भी दिया गया है कि अगर आप लोग डिप्लोमा के अलावा अगर आप बी बी टेक भी कर रखे हैं तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है वो एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का पोस्ट है। इसमें टोटल जो वैकेंसी है थर्टी वैकेंसी है और इसमें थ्री ईयर का diploma in electrical, electronics, triple E, power supply, instrumentation and control, industrial electronics, electronics and instrumentation, applied electronics, digital electronics, instrumentation, power electronics, electronics and control system. तो ये सभी ब्रांच से अगर आप कर रखे हैं थ्री ईयर का डिप्लोमा तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी कमेंट आ रहे थे कि इलेक्ट्रॉनिक्स वाले से वैकेंसी बताने के लिए, तभी इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर जो है एग्जीक्यूटिव का, यहाँ पर दो सौ पैंतीस वैकेंसी है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है graduate with not less than sixty percent marks. तो अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप लोग नॉन टेक्निकल फील्ड में ग्रेजुएट कर रखे हैं तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दो सौ पैंतीस वैकेंसी यहाँ पर सबसे ज़्यादा दी गई है। उसके बाद जो यहाँ पर नेक्स्ट वैकेंसी है एग्जीक्यूटिव फाइनेंस के पोस्ट में, जिसमें three year bachelor degree in commerce में अगर आप कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें फोर्टीन वैकेंसी है। नेक्स्ट यहाँ पर ह्यूमन रिसोर्स में है, जिसमें थ्री ईयर का बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में अगर आप कर रखे होंगे तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर एग्जीक्यूटिव इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में सिक्स वैकेंसी है और यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है three year bachelor of computer application, अगर आप बी सी ए का कोर्स कर रखे हैं थ्री ईयर का तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और थ्री ईयर का इंजीनियर डिप्लोमा कर रखे हैं in computer science, information technology, electronics, electronics and communication, electronics and telecommunication या नेटवर्किंग में तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये आपको थ्री ईयर का डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप लोग कंप्यूटर एप्लीकेशन कोर्स जो आता है बी सी ए का वो अगर कर रखे हैं तो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट है जूनियर एग्जीक्यूटिव का पोस्ट है, जिसमें कि यहाँ पर जो स्केल ऑफ पे है पच्चीस हज़ार से लेकर के अड़सठ हज़ार के बीच में आपको मिलने वाली है। और यहाँ पर जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल का पोस्ट है, ट्वेंटी फोर वैकेंसी है। और यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है ये है मैट्रिकुलेशन, यानी कि टेंथ के बाद अगर आप लोग दो ईयर का आईटीआई कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर बहुत सारे ट्रेड दिए गए हैं, तो ये सभी में से किसी भी ट्रेड से अगर आप कर रखे होंगे आईटीआई तो यहाँ पर एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है junior executive signal and telecommunication का है, वन फोर्टी एट वैकेंसी है। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है टेंथ के बाद अगर आप आईटीआई कर रखे हैं, बहुत सारे यहाँ पर ट्रेड दिए गए हैं तो इसको देख लीजिएगा, जो भी कैंडिडेट आईटीआई होल्डर्स होंगे तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल का पोस्ट है, जिसमें कि अगर आप टेंथ के बाद आईटीआई कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। और, और में करके और एक क्वालिफिकेशन दिया गया है कि अगर आप लोग टेंथ के बाद आईटीआई अप्रूव्ड यहाँ पर कर रखे हैं, welder, plumber with one year course completed act apprenticeship ने, तो ये भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो पूछते रहते हैं कि फाइनल ईयर के कैंडिडेट एलिजिबल हैं कि नहीं, तो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका रिजल्ट अभी नहीं आया है या अपेयरिंग कैंडिडेट हैं वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, नॉट एलिजिबल टू अप्लाई। तो फाइनल ईयर के कैंडिडेट जो भी हैं वो लोग यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, अप्लाई नहीं कर सकते हैं। उसके बाद बात करें कि जो भी ऐसे कैंडिडेट जिनके पास हायर क्वालिफिकेशन है वो लोग अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, तो वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं।
उनके लिए भी यहाँ पर दिया गया है कि देख सकते हैं engineering degree can B B Tech B S C engineering ये सभी है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि for the post of executive जिसमें डिप्लोमा क्वालिफिकेशन है is prescribed as essential qualification, candidate with higher qualification in respective discipline जो कि बी बी टेक या B S C engineering with minimum sixty percent marks shall also be eligible to apply. तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो बी बी टेक कर रखे हैं वो लोग भी एग्जीक्यूटिव के पोस्ट पे एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें क्या एज लिमिट रहने वाली है। तो इसके लिए जो एज लिमिट है एग्जीक्यूटिव के पोस्ट पे 18 से 30 के बीच में आपका एज होना चाहिए और जूनियर एग्जीक्यूटिव के पोस्ट पे भी 18 से 30 के बीच में होना चाहिए। एज कैलकुलेशन का जो डेट है 1/7/2023 को आपका मिनिमम 18 ईयर्स पूरना चाहिए। इन केस अगर आपका जो एज है वो ज़्यादा हो चुका है तो उस केस में कुछ रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि एस सी एस टी के लिए 5 ईयर का, ओ बी सी कैटेगरी के लिए 3 ईयर का, पी डब्ल्यू डी के लिए यहाँ पर 10 ईयर का और भी यहाँ पर कैटेगरी वाइज करके रिलैक्सेशन दिया गया है। बात करते हैं कि इसमें क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है। यहाँ पर जो वेरियस पोस्ट है तो जो भी अलग-अलग पोस्ट है उनके लिए क्या यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है। तो सबसे पहले तो यहाँ पर सी बी टी एग्जाम्स होंगे और एक से ज़्यादा एग्जाम्स होंगे, तो अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे कि एग्जीक्यूटिव सिविल का पोस्ट है जिसमें कि डिप्लोमा या बी बी टेक सिविल वाले अप्लाई करेंगे, उन लोगों को यहाँ पर दो एग्जाम होगा, जिसमें कि C B T one stage one और स्टेज टू में आपका दो सी बी टी एग्जाम्स होगा। पहला यहाँ पर जो स्टेज होगा फुल्ली नॉन टेक्निकल होगा और दूसरा जो एग्जाम होगा वो आपका फुल्ली टेक्निकल होगा। और यहाँ पर एक C B A T test है, इसमें यहाँ पर देख सकते हैं क्रॉस मार्क लगा है, तो ये आपको एग्जीक्यूटिव के पोस्ट के लिए एक बस दो ही एग्जाम होगा, ये एग्जाम इसमें नहीं होगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद मेडिकल टेस्ट होगा। ये चार स्टेज हो गए जो एग्जीक्यूटिव सिविल का। इसी तरीके से सभी का पोस्ट के सामने में यहाँ पर दिया गया, तो जो भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं उसके सामने में यहाँ पर देखिए कि आपके लिए कितने सी बी टी एग्जाम्स होंगे। और ये आपका जो C B A T test है ये बस ओनली बिजनेस डेवलपमेंट वालों के लिए है और सभी में ये नहीं दिया गया है। उसके बाद सभी में दो सी बी टी एग्जाम्स होंगे, C B T one, C B T two और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल टेस्ट, ये सभी को दिए देने होंगे। अब बात करते हैं कि सी बी टी वन जो एग्जाम्स होगा, स्टेज वन एग्जाम, उसमें आपको कौन-कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आएंगे और उसमें निगेटिव मार्किंग रहेगा कि नहीं। तो यहाँ पर सभी को दिया गया कि देयर शैल बी टू सी बी टी, यानी कि फर्स्ट स्टेज और सेकंड स्टेज सी बी टी होगा फॉर ऑल एडवर्टाइजेड कैटेगरी। उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि the standard of questions for both first and second stage will be generally in conformity with the educational standard prescribed for the post. तो यहाँ पर C B T one, C B T two अलग-अलग पोस्ट के अनुसार से अलग-अलग होगा। निगेटिव मार्किंग जो है यहाँ पर दिया गया कि there shall be negative marking in both first stage and second, दोनों सी बी टी में आपको वन फोर्थ का निगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पर लिखा गया कि फर्स्ट स्टेज जो है सी बी टी वन जो है वो स्क्रीनिंग नेचर का होगा, यानी कि क्वालिफाइंग नेचर का होगा। उसका जो भी आप मार्क स्कोर करोगे उसका मार्क जो है वो आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनाने टाइम में ऐड नहीं किया जाएगा। सेकेंड जो भी आपका सीबीटी होगा, जैसे कि पहला स्टेज होगा जैसे एग्जीक्यूटिव के पोस्ट पे, तो उन्हें फुल्ली नॉन टेक्निकल का होगा, तो उसका बस आपको क्वालिफाई करना है। और सेकेंड में जो होगा फुल्ली सिविल का ब्रांच पेपर का होगा, तो उसमें जो भी आप मार्क स्कोर करोगे उसके आधार पर फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। लेकिन जो भी कैंडिडेट फर्स्ट स्टेज को क्वालिफाई करेंगे उन्हीं लोगों को सेकेंड स्टेज में आपको एग्जाम देने के लिए मौका मिलेगा, जो क्वालिफाई नहीं करेंगे उन लोगों को मौका नहीं मिलेगा। फर्स्ट स्टेज का जो एग्जाम होगा उसमें जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर होंगे तो उनका जो रिजल्ट होगा, स्क्रीनिंग होगा, तो जितने नंबर ऑफ वैकेंसीज है उनका ट्वेंटी टाइम्स कैंडिडेट को सेलेक्ट किया जाएगा फॉर सेकेंड स्टेज के लिए। ये यहाँ पर डिटेल्स में दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि जो यहाँ पर स्टेज है इसमें कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे। तो यहाँ पर जो फर्स्ट स्टेज है यहाँ पर आपको हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस होंगे, जिनके लिए जो टाइम दिया जाएगा आपको नब्बे मिनट का टाइम दिया जाएगा। और जो भी ऐसे कैंडिडेट होंगे, जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट होंगे, उनके लिए एक सौ बीस मिनट का टाइम यहाँ पर दिया जाएगा। कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चंस आएंगे, तो मैथ या न्यूमेरिकल एबिलिटी से थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे, जनरल अवेयरनेस से फिफ्टी फिफ्टीन क्वेश्चंस रहेंगे, जनरल साइंस से फिफ्टीन, उसके बाद लॉजिकल रीजनिंग या जनरल इंटेलिजेंस से थर्टी और नॉलेज अबाउट रेलवे या DFCCIL के से टेन क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल यहाँ पर हंड्रेड क्वेश्चंस रहेंगे। ये आपका सी बी टी वन का है। और सी बी टी टू जो होगा ये आपको वन ट्वेंटी क्वेश्चंस का होगा और ये आपको जो भी ब्रांच पेपर होगा उनके हिसाब से ही आपको टोटल क्वेश्चंस दिए जाएंगे। और इसके लिए आपको यहाँ पर जो टाइम दिया जाएगा एक सौ बीस मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा। इसके बाद जो सिलेबस है वो एनेक्सर फोर में यहाँ पर दिया गया है, तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा या मैं आपको टेलीग्राम में डाल दूंगा, तो वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा गया कि मार्क या normalise mark obtain in second stage CBT, उसी के आधार पर यहाँ पर considered for formation of panel final result का बनाने के लिए यही जो सेकेंड सीबीटी का मार्क होगा यही कंसीडर किया जाएगा। फर्स्ट सीबीटी का जो मार्क है वो कंसीडर नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं कि क्वालिफाइंग मार्क्स कितना रहेगा, तो यहाँ पर दिया गया यूआर और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए फोर्टी परसेंट मार्क स्कोर करने होंगे, एससी एसटी और ओबीसी के लिए थर्टी परसेंट, एसटी के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट। ये आपको मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, इतना आपको स्कोर करने होंगे। अब बात करते हैं कि इसका जो एग्जामिनेशन सिटीज़ है कहाँ कहाँ पर होने वाली है, तो यहाँ पर वेरियस सिटीज़ दिया गया है जो कि यहाँ से आप देख सकते हैं। आगरा, अहमदाबाद, अजमेर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, मोहाली, चेन्नई, दिल्ली एनसीआर, धनबाद, गुवाहाटी, हैदराबाद, जबलपुर, जयपुर, जोधपुर, कानपुर, कोलकाता, लखनऊ, मेरठ, मुंबई, मुजफ्फरपुर, नागपुर, पटना, प्रयागराज, पुणे, रायपुर, रांची, तिरुवनंतपुरम, वाराणसी और विशाखापट्टनम। ये सभी सिटीज़ में आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट होगा। तो इनमें से जो भी सिटीज़ आप प्रेफरेंस में डालना चाहते हैं, यहाँ पर तीन प्रेफरेंस आप चूज़ कर सकते हैं, जो भी आपका नियरेस्ट लोकेशन हो तो वहाँ पर आप इसको डाल सकते हैं। अब बात करते हैं कि एग्जामिनेशन फ़ी या एप्लीकेशन फ़ी कितने पे करने होंगे, तो यहाँ पर थाउजेंड रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे for the post of executive या जूनियर एग्जीक्यूटिव का पोस्ट जो भी है, you R, O B C और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी कैंडिडेट को यहाँ पर एक हज़ार रुपये एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करने होंगे। और ये टी सी एस एग्ज़ाम्स को लेगी, कंडक्ट करवा रही है, तो इसमें आपको इतनी एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करनी ही होती है। और जो S C S T P W या एक्स सर्विस में ट्रांसजेंडर कैंडिडेट हैं उन लोगों को यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। अब बात करते हैं कि अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से। उस लिंक पर जैसे क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। तो यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आपके सामने में देखने के लिए मिलेगा, जो कि टी सी एस का जो भी वैकेंसी आती है। तो इस तरीके से dedicated freight corridor corporation of India limited यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद आपको अगर जो भी इंस्ट्रक्शंस है दिए गए, आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। इसको ट्वेंटी ऑफ मई से लेकर के यहाँ पर नाइनटीन ऑफ जून तक अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन लॉगिन का ऑप्शन दिया है, तो पहले रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आप लॉगिन करके इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कीजिएगा। तो रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसमें आपको यहाँ पर बेसिक से डिटेल्स पूछे जाएंगे कि किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो भी आपके अनुसार पोस्ट है जिसमें आप एलिजिबल हो, तो यहाँ पर एग्जीक्यूटिव, सिविल, इलेक्ट्रिकल जो भी पहले एडवर्टाइजमेंट को देख लीजिए अच्छे से। उसके बाद जिस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, उसको यहाँ से यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको दिया गया है कि कैंडिडेट का फुल नेम, आप अपना जो भी टेंथ का डॉक्यूमेंट में जो भी नाम होगा एज it is यहाँ पर आपको डालना है। Mobile number, confirm mobile number, alternate mobile number यहाँ पर अगर आप डालना चाहते हैं डाल सकते हैं, तो इसको छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर email address, confirm email address डाल के जनरेट ओटीपी पर क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। उसके बाद वेरीफाई करके यहाँ पर I agree का ऑप्शन पर इसको चेक बॉक्स पर चेक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर कैप्चा जो है इसको फिल करके नीचे में री वेरीफाई का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो आईडी है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद वापस आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर से यहाँ पर अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड, यूज़र आईडी में आपको मिल जाएगा, आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर चल जाएगा, तो उसको यहाँ पर डाल करके लॉगिन करके आप इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। जो भी मैंने इन्फॉर्मेशन था मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन और क्वेरी अगर रह गया होगा तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।